आज Rasoi Ghar में बन रही है पितृपक्ष या श्राद्ध के लिए पूरी थाली, जिसे हमने बनाया है बिना लहसुन प्याज से। तो कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी दिए हैं वीडियो में, आप उसे ज़रूर से फॉलो कीजिए, आपका जो खाना है फटाफट से बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर खीर बना लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध को भगोनी में डाल दिया है। ये फुल फैट मिल्क है। गैस चालू कर देते हैं और बीच बीच में दूध को चलाते रहेंगे जब तक हम यहाँ पर चावल को धोकर तैयार कर लेते हैं। तो एक लीटर दूध के लिए मैं यहाँ पर दो मुट्ठी चावल का यूज़ कर रही हूँ। तो ये जो खीर है ना, मैं थोड़ी गाढ़ी ही बनाना पसंद करती हूँ, तो बिल्कुल परफेक्ट नाप है। सबसे पहले इसे हम धो लेते हैं और धोने के बाद इसका सारा पानी अलग कर देंगे और अब हम इसे डाल देंगे मिक्सी जार में। तो बस इन चावलों को हमें हल्का सा पीसना है, यानी मिक्सी को आप ऑन ऑफ कर कर ही पीसिए। इससे जो है चावल के छोटे टुकड़े हो जाएंगे, खीर जो है हमारी फटाफट से पक भी जाएगी और बिल्कुल एक सार बनेगी। चलिए दूध जब तक बॉईल हो रहा है हम यहाँ पर आटा भी लगाकर तैयार कर लेते हैं, क्योंकि दूध को बॉईल होने में थोड़ा समय लगेगा। जब तक हमारा आटा भी फटाफट से लगकर तैयार हो जाएगा और आटे को गलने में भी थोड़ा सा समय लगता है। तो बस गेहूं के आटे में मैंने थोड़ा सा नमक डाला है और पानी डालकर हम यहाँ पर इसका बिल्कुल सख्त आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो बिल्कुल आप अपनी आवश्यकता अनुसार यहाँ पर गेहूं का आटा ले लीजिए। देखिए बिल्कुल टाइट सा आटा मैंने यहाँ पर लगाकर तैयार किया है। आटा टाइट होता है ना तो हमारी पूरियाँ बहुत ही बढ़िया फुली फुली बनती है। कवर कर कर इसे साइड में रख देंगे। चलिए अभी हम यहाँ पर फटाफट से एक काम और कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर ली है एक कटोरी मूंग की दाल, क्योंकि अभी हम यहाँ पर मूंग की दाल के पकौड़े भी बनाने वाले हैं। दाल को दो तीन बार बढ़िया से धो लेंगे और दाल को भिगो कर रखेंगे। अब आप सोचोगे इतनी जल्दी मूंग की दाल कैसे भिगोएगी, तो इसके लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे बिल्कुल गर्म पानी का। गर्म पानी में जो हमारी दाल है ना बहुत ही फटाफट से भीग कर तैयार हो जाएगी। जितने हम सारे काम करेंगे ना दाल बहुत ही बढ़िया से फूल जाएगी। चलिए इसे भी रख देते हैं साइड में और दूध को चेक कर लेते हैं। देखिए दूध में भी यहाँ पर बढ़िया से बॉईल आ चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये क्रश किए हुए चावल। तो बस चावल को हमें यहाँ पर हल्का सा ही क्रश करना है, क्योंकि मैं यहाँ पर बासमती राइस का यूज़ कर रही हूँ। तो अगर आपके पास टुकड़ी चावल हो या फिर छोटा वाला चावल हो तो फिर आपको ये स्टेप करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर एक बार हम बढ़िया से हिला देंगे ताकि जो चावल है तले में चिपके नहीं। और दूध में जब बढ़िया से बॉईल आ जाएगा इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दूध मसाला। तो देखिए जो दूध का मसाला होता है ना उसमें सभी तरह की चीज़ें होती है, यानी जायफल, केसर, ड्राई फ्रूट्स, इलायची वगैरह। तो दूसरा हमें यहाँ पर और कुछ भी नहीं डालना होता है, इसलिए मैं अधिकतर इसी का यूज़ करती हूँ। गैस का फ्लेम लो कर कर इसे पकने देंगे। चलिए अब हम यहाँ पर सब्जियाँ वगैरह काट लेते हैं। तो सब्जी मैं यहाँ पर बना रही हूँ कद्दू की। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो कद्दू लिया है। आप देख सकते हो ना कद्दू थोड़ा सा कच्चा है। कच्चा कद्दू होता है ना तो बहुत ही बढ़िया से कुक हो जाता है और साथ ही इसकी सब्जी भी बहुत ही टेस्टी लगती है।
तो बस इसके ऊपर वाला जो बीज वाला पार्ट होता है ना, इसे हटा देंगे और साथ ही इसके छिलके को भी छील लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो कद्दू के छिलके होते हैं ना, इसकी सब्ज़ी भी बहुत ही टेस्टी बनती है और अधिकतर मैं अपने घरों में बनाती रहती हूँ। लेकिन अभी मैं इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि अभी तो हम यहाँ पर बहुत सारा खाना बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए, कद्दू छीलने के बाद इस तरह से इनके पीस कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा छोटे पीस नहीं करें क्योंकि जो कद्दू है ना, बहुत जल्दी से कुक हो जाता है। चलिए, कद्दू को अभी मैंने साइड में रख दिया है। इसी के साथ अभी हम यहाँ पर बनाने वाले हैं Bharwa mirchi. तो मैंने यहाँ पर मोटी वाली हरी मिर्ची ली है जो 250 ग्राम है। इसे मैंने बढ़िया से वॉश कर लिया है और वॉश करने के बाद एक बार कपड़े से पोंछ लीजिए और बीच में इस तरह से हम इसमें चीरा लगा देंगे क्योंकि हम यहाँ पर बेसन वाली Bharwa mirchi बनाने वाले हैं। और दूध को भी हम बीच बीच में चेक करते रहेंगे ताकि दूध जो है तले में चिपके नहीं। तो खीर को जब हम थोड़ा सा कवर कर कर बनाते हैं ना, तो खीर बहुत जल्दी से कुक हो जाती है, यानी चावल बढ़िया से पक जाते हैं। ये देखिए, चावल यहाँ पर बढ़िया से प्रेस हो रहे हैं। तो अब हम इसमें डाल देते हैं आधा कप चीनी। आप अपने टेस्ट के अनुसार इसमें चीनी डाल सकते हो, जितना मीठा आपको पसंद है। लेकिन एक लीटर दूध के लिए आधा कप चीनी जो है बिल्कुल परफेक्ट होती है। और अब हम इसे फिर से कुक होने देंगे ताकि जो हमने चीनी डाली है ना, ये भी बढ़िया से पक जाए और खीर हमारे यहाँ पर बढ़िया से गाढ़ी हो जाए। कुछ देर के बाद हम इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल रबड़ीदार गाढ़ी गाढ़ी खीर हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। चलिए गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे साइड में रख देंगे। और अब हम यहाँ पर गैस चालू कर कर गैस पे कढ़ाई रखेंगे। इसके अंदर डाल देंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तेल थोड़ा सा गर्म होता है, इसी के साथ हम यहाँ पर डालेंगे एक कप बेसन। और बेसन को हम यहाँ पर बढ़िया से भूनेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखकर ही बेसन को भूनना है। तो ये जो बेसन है ना, हम Bharwa mirchi के लिए भून रहे हैं। तो आप देख सकते हो कुछ ही देर में बेसन हमारा बढ़िया से गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। चलिए इसे निकाल देते हैं किसी प्लेट में और इसी कढ़ाई को फिर से हम गैस पर चढ़ा देते हैं। और इसके अंदर हम यहाँ पर डालेंगे फिर से एक बड़ा चम्मच तेल, क्योंकि अभी हम यहाँ पर बना रहे हैं Kaddu ki sabzi. तेल जैसे ही गर्म होता है, आधी चम्मच राई और आधी चम्मच जीरा डाल देते हैं। इसी के साथ दो पिंच हम इसमें हींग डालेंगे। और जब राई जीरा बढ़िया से फ्राई हो जाए, इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं तीन हरी मिर्च। तो Kaddu ki sabzi में हरी मिर्च का यूज़ थोड़ा सा ज़्यादा ही होता है, यानी हम थोड़ा ज़्यादा ही करते हैं। इससे Kaddu ki sabzi का टेस्ट बहुत ही बढ़िया से आता है। और अब मैंने यहाँ पर डाल दिया है कद्दू। तो कद्दू को मैंने पहले ही बढ़िया से वॉश कर लिया था। इसी के साथ एक चम्मच नमक डाल देते हैं और आधी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसे कवर कर देंगे और कवर कर कर इसी तरह से छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और कद्दू को बढ़िया से कुक होने देते हैं। तो जब तक कद्दू पक रहा है, हम यहाँ पर मिर्च में मसाला भर देते हैं। तो जो बेसन हमने भून कर रखा था ना, इसके अंदर हम थोड़े से बेसिक से मसाले डाल देते हैं।
जैसे एक चम्मच मैंने डाला है नमक, आधी चम्मच डाल देते हैं हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे धनिया पाउडर, थोड़ी सी मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, आप डालना चाहें तो डाल सकते हो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। इसी के साथ एक चम्मच मैंने यहाँ पर डाली है चीनी और थोड़ा सा यहाँ पर डाल देते हैं तेल। तो वैसे तो कई लोग तेल की जगह पानी का भी यूज़ करते हैं, लेकिन जब इस समय हम पानी डालते हैं ना तो मिर्च को बहुत ज़्यादा लंबे समय तक हम स्टोर कर कर नहीं रख सकते, इसलिए आप तेल का ही यूज़ कीजिए। और तेल इतना डालें कि थोड़ा सा ये बंधने लगे, ताकि जब हम ये स्टफ्ड मिर्च खाएं तो इसमें बेसन जो है सूखा सूखा नहीं लगे। और अब हम इसमें इस तरह से बेसन भर देते हैं, तो अच्छे से दबाते हुए भरिए। तो बहुत ही सिंपल सी थाली की रेसिपी है, क्योंकि हम इसे बिना लहसुन प्याज से बना रहे हैं, लेकिन ये भी जो खाना है ना बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने बेसन सभी मिर्चों में भर दिया है और बेसन मुझे थोड़ा सा कम पड़ गया है, इसलिए मैं एक मिर्च को काट कर ही डाल रही हूँ। तो अब आप यहाँ पर देखिए कद्दू भी बढ़िया से दबने लगा है। कद्दू को बहुत ज़्यादा नहीं पकाएं, नहीं तो बहुत ज़्यादा मैशी हो जाएगा। अब हम इसमें बाकी बचे हुए मसाला डाल देते हैं, जैसे लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच मैंने यहाँ पर चीनी डाली है। कद्दू में चीनी का यूज़ ज़रूर से कीजिए, इससे बहुत ही बढ़िया से टेस्ट आता है। और आप चाहें तो अमचूर पाउडर भी डाल सकते हो, लेकिन हम यहाँ पर पूर्वजों के लिए बना रहे हैं तो मैं खटाई का यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो कवर कर कर मैंने इसे फिर से बढ़िया से पका लिया है और अब हम डाल देते हैं बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। चलिए इसे भी साइड में रख देंगे और अब गैस चालू कर कर गैस में मैंने फिर से दूसरी कढ़ाई रखी है। अब इसके अंदर हम यहाँ पर मिर्च को फ्राई कर लेते हैं। तो तेल जैसे ही गर्म होता है थोड़ा सा राई जीरा डालेंगे और अब हम डाल देते हैं ये हमारी हरी मिर्च। तो इस मिर्च को बिल्कुल हल्के हाथों से हम हिलाएंगे, यानी इनकी जो जगह है वो चेंज कर देंगे ताकि तेल सभी दूर बढ़िया से लग जाए और इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पे इसे बढ़िया से पकने देते हैं। तो चलिए मिर्च जब तक कुक हो रही है दाल को चेक कर लेते हैं कि दाल हमारी यहाँ पर बढ़िया से फूली है या नहीं। ये देखिए जब मैं इसे हाथों से तोड़ रही हूँ ना तो बढ़िया से टूट रही है। दाल में से सारा पानी अलग कर देते हैं और इसे डाल देंगे मिक्सी जार में और बिल्कुल फाइन पेस्ट इसका बना लेंगे। तो अगर आप भी पहले से दाल को भिगोना भूल गए हो तो इस तरह से गर्म पानी का यूज़ कीजिए। और दाल को अब हम यहाँ पर फेंट लेंगे तो लगभग दो मिनट के लिए फेंटिए, इससे दाल हल्की हो जाएगी और जो हमारे पकौड़े हैं ना एकदम फूले फूले बनेंगे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए अब हम इसमें कुछ मसाले डाल देंगे, जैसे एक चम्मच में डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा डाल देंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डाल देते हैं धनिया पाउडर, इसी के साथ नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। एक पिंच मैंने हींग डाली है, आधी चम्मच सौंफ, आधी चम्मच अजवाइन, आधी चम्मच साबुत धनिया, इसी के साथ बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बहुत सारी बारीक कटी हुई धनिया पत्ती भी इसमें डाल देते हैं। अब एक बार इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बिल्कुल सिंपल से मसाले मैंने यहाँ पर डाले हैं।
इन सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, लेकिन ये जो बैटर है मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे ताकि जो हमारे पकौड़े हैं ना एकदम सॉफ्ट बने। बैटर थोड़ा सा पतला होता है ना तो पकौड़े बहुत ही नरम बनते हैं। चलिए अब हम यहाँ पर मिर्च को भी देख लेते हैं। तो बीच बीच में मैंने इसे एक से दो बार हिलाया था ताकि ये चिपके नहीं। और अब आप देख सकते हो मिर्ची यहाँ पर बढ़िया से सॉफ्ट हो गई है। तो गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे फिर से कवर कर देते हैं और अब हम यहाँ पर पकौड़े को फ्राई कर लेंगे।
तो बिल्कुल छोटे छोटे साइज़ के मैं यहाँ पर बना रही हूँ और तेल को एक बार बढ़िया से गर्म कीजिए। इसके बाद गैस का फ्लेम लो टू मीडियम कर कर ही इन्हें फ्राई कीजिए। तो फ्रेंड्स, आज हम बहुत सारी रेसिपी एक साथ बना रहे हैं, तो इसलिए मैंने वीडियो को थोड़ा कट कर कर ही आपके साथ शेयर किया है ताकि वीडियो जो है बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं हो जाए। अब आप देख सकते हो पकौड़े यहाँ पर बढ़िया से फ्राई हो चुके हैं। जब इस तरह से कलर आ जाए तो इन्हें बाहर निकाल लेंगे। और अब बारी है यहाँ पर पूड़ियाँ बनाने की। तो वो तो वैसे सभी को बनाना आती है, तो वैसे मुझे ज़रूरत नहीं है इसकी रेसिपी शेयर करने की, लेकिन पूरी थाली की रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो पूड़ियाँ फ्राई करने के लिए तेल को अच्छे से गर्म कीजिए। ठंडे तेल में कभी भी पूड़ियाँ को फ्राई नहीं करें, नहीं तो अच्छे से ये फूलेगी नहीं। यहाँ पर देखिए पूड़ियाँ भी बनकर बिल्कुल तैयार हैं। तो फ्रेंड्स, आज की थाली की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट कर कर ज़रूर से बताइए। और आप श्राद्ध पक्ष में क्या-क्या बनाते हो वो भी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर से बताइए।